प्रिय मित्रों, जय भीम, जय भारत, नमो बुद्धाय। मैं निखिल सबलानिया, नई दिल्ली से आज आपको बाबा साहेब के जीवन की एक बात बताने जा रहा हूँ जो कि बहुत बहुत महत्वपूर्ण है और यह बात जुड़ी हुई है शेड्यूल कास्ट कर्मचारियों से और आज तो शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब और ओबीसी को भी प्रतिनिधित्व मिल रहा है और इन सब में बाबा साहेब का बहुत बड़ा योगदान रहा है, बल्कि यह कहिए कि बाबा साहेब की वजह से ही ऐसा हो रहा है। तो इस बात को जरा ध्यान से सुनिएगा। बाबा साहेब ने केंद्रीय सरकार में एग्जीक्यूटिव काउंसिल काउंसलर होते हुए, होते ही 1943 में अनुसूचित जातियों के लिए सरकारी नौकरियों में आरक्षण कराया था। सन 1946 में अपने इस पद से त्यागपत्र देने के पूर्व ही उन्होंने आरक्षण को साढ़े आठ प्रतिशत से बढ़ाकर साढ़े बारह प्रतिशत केंद्रीय सर्विसों में कर दिया था। लेकिन जातिवादी हिंदू अधिकारियों की इच्छा इस आरक्षण की पूर्ति करने की नहीं थी और अब भी नहीं है। वह केवल समय को टालना चाहते हैं, समय को टालना जानते हैं। आज भी वे यही कुछ कर रहे हैं। इन अदूरदर्शियों और निहित स्वार्थियों का विचार है कि नौकरियों में आरक्षण हर दसवें साल बढ़ाया जाता है, किंतु ऐसी बात नहीं है। सर्विसों और पार्लियामेंटों विधान मंडलों के आरक्षण में महान भेद है। नौकरियों में सामाजिक आधार पर स्थायी आरक्षण है। यह आरक्षण तब तक रहेगा जब तक वह जनसंख्या अनुपात के आधार पर पूरा नहीं होगा। पार्लियामेंट और विधानमंडलों का आरक्षण राजनीतिक आरक्षण है जो दस साल के लिए होता है, वही हर दसवें साल बढ़ाया जाता है। अभी 26 जनवरी 1980 में पार्लियामेंट का आरक्षण समाप्त हो रहा था। श्रीमती इंदिरा गांधी जी जब शासन में वापस आई तो उन्होंने फिर से दस सालों के लिए बढ़ा दिया। इससे पूर्व श्री चरण सिंह की पार्टी आरक्षण को समाप्त करने वाले दाव पेचों का खेल खेल रही थी। विधान, संविधान में आरक्षण के लिए व्यवस्था है, लेकिन पदोन्नति के संबंध में संविधान की धाराएँ चुप है। इसे सरकारी नीति पर छोड़ा गया है। फिर भी गृह मंत्रालय ने इस संबंध में कई शासन, शासनादेशों के द्वारा सभी विभागों के अधिकारियों से कहा है कि वे पदोन्नति में भी आरक्षण को चरितार्थ करें। इस संबंध में सुप्रीम कोर्ट के निर्णय भी हैं। इससे पूर्व 26 जनवरी 1950 में संविधान के लागू होते ही बाबा साहेब ने इस ओर ध्यान दिया ध्यान दिया। 1950 में ही श्री गोविंद बल्लभ पंत केंद्रीय मंत्री थे। उसी समय में लोक सेवा आयोग के द्वारा असिस्टेंट और सेक्शन अधिकारियों की नियुक्ति योग्यता की परीक्षाओं की नींव डाली गई। उस समय भी बाबा साहेब के प्रयत्नों से इस नई प्रथा के प्रारंभ होने से पूर्व उन कर्मचारियों को इससे बाहर रखा जिनकी नियुक्तियाँ इन पदों पर पहले ही हो चुकी थी। उन्हें सर्विस में अनुभव और वरीयता के आधार पर ही पदोन्नति दी गई। केंद्रीय सरकार और प्रांतीय सरकारों के कर्मचारियों की आचरण रिपोर्ट पदोन्नति में सहायक होती है और साथ ही बाधक भी। दूसरे शब्दों में कहना चाहिए कि हर कर्मचारी के वर्ष भर कार्य करने की क्षमता का लेखा जोखा आचरण पत्र पर ही होता है। अक्सर यह देखा गया है कि वरिष्ठ अधिकारी शेड्यूल कास्ट कर्मचारियों की पक्षपातपूर्ण रिपोर्ट देते हैं। परंपरागत जातीय द्वेष और घृणा ही इसका कारण है। अक्सर इन कर्मचारियों की वार्षिक रिपोर्ट में जो कुछ लिखा जाता है, वह सब कुछ पढ़ने लायक होता है। ऐसे वाक्य लिखे जाते हैं कि सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे की कहावत को वे चरितार्थ करते हैं। उदाहरण के लिए, कर्मचारी का कार्य उत्तम है लेकिन अनुभवहीन है, ऐसा लिख देते हैं। उसकी ईमानदारी संदेहास्पद है। स्टाफ के साथ भाईचारे का व्यवहार नहीं है। उसकी निराक्षर विवेक बुद्धि है, लेकिन उसका उपयोग नहीं करता। उसकी नीरक्षीर विवेक बुद्धि है, लेकिन उसका उपयोग नहीं करता। काम करने की क्षमता है, लेकिन उसका मन में उपयोग नहीं करता। साधारण उत्तम और उत्तमतर और उत्भतम श्रेष्ठ में इन्हें केवल साधारण या उत्तम लिखा जाता है। असाधारण रिपोर्ट उनकी अपनी जाति वाले कर्मचारियों को ही दी जाती है। इस अन्यायपूर्ण टिप्पणियों को इसलिए लिखा जाता है कि अनुसूचित जातीय कर्मचारी, कर्मचारियों और अधिकारियों को नियुक्ति में वरीय होने पर भी पदोन्नति तक पदोन्नति ना मिले। ऐसे इन दोषों को दूर करने के लिए बाबा साहेब ने श्री गोविंद बल्लभ पंत तत्कालीन गृह मंत्री से 10 अक्टूबर 1950 में बातें की। श्री पंत अपेक्षाकृत भेदभाव से ऊपर थे। फिर उनके मन में जो भी भावना रही हो, लेकिन उन्होंने बाबा साहेब के प्रभाव के कारण गृह मंत्रालय में ऐसे शासनादेशी ज्ञापन जारी कराए कि हमारे बहुत से कर्मचारियों और अधिकारियों की पदोन्नति हुई और इसके फलस्वरूप बहुत से कर्मचारीगण अवर सचिव, उप सचिव, संयुक्त सचिव, अपर अतिरिक्त सचिव और सचिव बनकर सेवानिवृत्त होते रहे। ऐसा था बाबा साहेब का प्रभाव। मित्रों तो ये एक छोटी सी घटना थी बाबा साहेब के जीवन की कि कैसे उन्होंने आरक्षण में पदोन्नति हो इसके लिए कार्य किया। और हम जानते हैं कि अब भारत में आरक्षण में पदोन्नति रोक दी गई है और इस पर कोई भी यह चर्चा नहीं करता कि इस पर संविधान में संशोधन कैसे लाया जाए, क्योंकि संविधान में इस पर पूर्णतः बात नहीं कही गई है, स्पष्ट बात नहीं है। इसकी वजह से भारत का सुप्रीम कोर्ट हो चाहे हाई कोर्ट हो, वे सब जातिवाद भावना से ग्रस्त होते हैं और सरकारों को, और ख़ास करके जो भारत, इसमें हम देख रहे हैं कि चौधरी चरण सिंह का उल्लेख आया है, जो कि जाट नेता थे और आज जाट जो है वह आरक्षण मांग रहे हैं, पर उनके नेता ने पूर्णतः यह कोशिश की कि कैसे आरक्षण को समाप्त कर दिया जाए। तो बड़ी ही विडंबना की बात है कि जो हमें गाली देते थे, जो आरक्षण को गाली देते थे, आज वे स्वयं सड़कों पर आरक्षण मांगने के लिए खड़े हुए हैं। दूसरी बात ये देखने को आई है कि क्योंकि अब फिर से समाप्त कर दिया गया है पदोन्नति में आरक्षण तो इसके लिए आपको मैं बताता हूँ कि बीजेपी सरकार जो 2014 में आई, उससे पहले बीजेपी ने बहुत बड़ी दलित महापंचायत दिल्ली के संसद मार्ग पर कराई, जिसमें अर्जुन मेघवाल जो कि अब वित्त राज्य मंत्री हैं, वे भी आए थे और उन्हें बड़े बड़े भाषण दिए थे कि बीजेपी की सरकार आएगी तो पदोन्नति में आरक्षण लागू करेंगे। उनके सब नेता बीजेपी के पूरे भारतवर्ष से आए थे, लेकिन आज ढाई साल हो गए, नोटबंदी हो गई, लेकिन अभी तक भी जो है वो आरक्षण में पदोन्नति को लागू नहीं किया गया। तो मेरा बीजेपी से और बीजेपी में जितने भी शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के नेता बैठे हुए हैं और अर्जुन मेघवाल आज तो इतने बड़े मंत्री बन गए, उनसे प्रश्न है कि आज तक वो जो उन्होंने संसद मार्ग पर बड़े बड़े नारे दिए थे और बड़े बड़े वादे किए थे, आज तक उन वादों का क्या हुआ, पदोन्नति में आरक्षण का क्या हुआ, वह बाबा साहेब की राह पर चल रहे हैं या सावरकर की राह पर चल रहे हैं, वह ये बात का निश्चय करे, वह बाबा साहेब की राह पर चल रहे हैं या फिर किसी और बामन की राह पर चल रहे हैं, इस बात का बताएँ कि वह बाबा साहेब की वजह से आज मंत्री बनकर आए हैं, किसी बामन की वजह से मंत्री बनकर आए हैं। इस बात का मैं उनसे प्रश्न, इसका उत्तर उनसे चाहता हूँ और वह जवाब दे, सार्वजनिक करे इस बात को, क्योंकि जब उन्होंने संसद मार्ग पर खड़े होकर सार्वजनिक रूप से कहा था कि पदोन्नति में आरक्षण लेके आएँगे, तो कहाँ है पदोन्नति में आरक्षण, क्यों नहीं किया अब तक? ती, तीन साल आपकी सरकार को होने को आए हैं। इस बात का मैं बीजेपी में बैठे हुए सारे शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब मंत्रियों से उत्तर चाहता हूं कि वे इस बात का उत्तर सार्वजनिक रूप से दें और अपने उन सभी टीवी चैनलों पर उत्तर दें जिन टीवी चैनलों के माध्यम से उन्होंने पूरे देश की जनता के दिमागों को काबू किया हुआ है। जय भीम, जय भारत।